यूपी के सभी शिक्षण संस्थान 2 दिन के लिए बंद रहेंगे। भारी बारिश की वजह से शिक्षण संस्थान बंद हुए हैं। मुख्यमंत्री yogi adityanath ने इसके निर्देश दिए थे। अब सोमवार को खुलेंगे प्रदेश के शिक्षण संस्थान। भारी बारिश के चलते यह फैसला लिया गया है। यूपी बोर्ड की अंक सुधार परीक्षा पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के तहत ही आयोजित होगी। तो cm yogi ने निर्देश दिए हैं, भारी बारिश के चलते जो शिक्षण संस्थान है उन्हें 2 दिन के लिए बंद किया गया। अब सोमवार को ही खुलेंगे जो भी उत्तर प्रदेश के शिक्षण संस्थान है, स्कूल कॉलेज हैं, सोमवार को खुलेंगे। 2 दिन के लिए बंद किया गया है सभी शिक्षण संस्थानों को। भारी बारिश के चलते यह फैसला लिया गया है।
और अब बड़ी खबर प्रयागराज से, बारिश को लेकर डीएम ने एडवाइजरी जारी की है। बेहद जरूरी होने पर ही घरों से बाहर निकले लोग, जिला प्रशासन की तरफ से कहा गया है भीड़ भाड़ वाले और ट्रैफिक जाम वाले क्षेत्रों में जाने से बचें। खुले सीवर, बिजली के तार और खंभों से दूर रहने के निर्देश दिए गए हैं। जल भराव, पेड़ गिरने पर बाकायदा एक हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया गया है। विद्युत ब्रेकडाउन के लिए भी एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है। पेयजल की समस्या, आपदा कंट्रोल रूम में इसके लिए कॉल किया जा सकता है, इसके लिए भी खास नंबर जारी किया गया है। आपको बता दें कि प्रयागराज में बारिश की वजह से कई जगह मकान गिरने से 5 लोगों की मौत भी हुई है। और अब डीएम ने आदेश दिया है कि बहुत जरूरी हो तो ही लोग घरों से निकले, भीड़ भाड़ वाली जगहों पर जहां ट्रैफिक जाम लगता है वहां जाने से बचें। खुले मेन हॉल, गड्ढेदार सड़कें हादसे का कारण हो सकते हैं, इसीलिए लोग ध्यान रखें। किसी भी तरह की कोई परिस्थिति जैसे जल भराव, पेड़ गिरना, बिजली का ब्रेकडाउन, सीवेज, इस सब के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी किए गए हैं जो हम आपको स्क्रीन पर दिखा भी रहे हैं। और इस वक्त हमारे दो सहयोगी हमारे साथ लाइव जुड़ रहे हैं। गाजियाबाद से शक्ति सिंह है तो रायबरेली से पंकज सिंह। सबसे पहले शक्ति के पास आपको ले चलते हैं। गाजियाबाद की क्या स्थिति है? मौसम विभाग कह रहा है शक्ति कि अभी फिलहाल जो ये बारिश का सिलसिला है ये थमने नहीं वाला, तो अभी 2 दिन की बारिश के बाद शहर की क्या स्थिति है?
ये देखिए, अगर शहर की स्थिति की बात करें तो शहर की स्थिति ये है कि जैसी ही बारिश होती है वहीं जितने भी जो राजमार्ग हैं उन सभी पर पानी भर जाता है, वहीं कॉलोनी में पानी भर जाता है। हालांकि अभी सुबह का वक्त है, बादल छाए हुए हैं, अभी बारिश नहीं हुई है। सुबह के वक्त की अगर हम बात की जाए तो वहीं अगर दूसरी तरफ बात की जाए तो प्रदेश में इस समय अलर्ट है बारिश को लेकर और 2 दिन के लिए जितने भी शिक्षण संस्थान हैं उन सभी को बंद किया गया है। वहीं गाजियाबाद के जो जिलाधिकारी हैं उन्होंने भी एक एडवाइजरी जारी की है कि बिजली के खंभे हैं, अगर वहां पर पानी है तो उनसे दूर रहें और ज़्यादा घर से बाहर ना जाएं, अगर आपको ज़रूरत है तभी घर से बाहर जाएं। तो ये सभी जितने भी अलर्ट को देखते हुए जितनी भी एडवाइजरी हैं सभी जारी की गई हैं। वहीं अगर गाजियाबाद की बात की जाए बारिश को लेकर, तो बारिश से यहाँ पर हालात बद से बदतर हो जाते हैं और जगह जगह यहाँ पर पानी भर जाता है। इस समय जो बीमारियाँ हैं, बीमारियों का भी सीजन है और जगह जगह पानी की समस्याएं आ रही हैं, उसको लेकर भी जो प्रशासन है वह अलर्ट है, लगातार उसे उसकी निकासी के लिए भी व्यवस्थाएं कर रहा है। तो जिस तरीके से बारिश का अलर्ट है, तो अलर्ट के बाद साफ तौर पे एडवाइजरी लगातार जारी है, हेल्पलाइन नंबर भी दे दिया गया है। सुबह का वक्त है, बादल जरूर छाए हुए हैं, अभी बारिश नहीं है। अगर बारिश होगी तो ये मानिए कि गाजियाबाद में त्राहिमाम मचता है बारिश के पानी को लेकर, जगह जगह पानी भर जाता है। वह जो लोग हैं अपनी गाड़ियों को लेकर वहां से निकालने में बहुत ही ज़्यादा उन्हें परेशानियों का सामना करना पड़ता है और वह इंतजार करते हैं कि वहां से पानी कब निकलेगा। कॉलोनियों की बात अगर हम करें तो कॉलोनियां बिल्कुल तालाब में तब्दील हो जाती हैं और घरों में भी पानी चला जाता है। तो जिस तरीके से मौसम का अलर्ट है, मौसम के अलर्ट को देखते हुए जो परेशानियां हैं वह काफ़ी आ रही हैं, लेकिन बारिश रुक रुक कर होती रहेगी ऐसा अंदेशा जताया जा रहा है कि जिस तरीके से बारिश हो रही है, अभी पिछले दिनों देखने को मिला था कि गाजियाबाद में जिस तरीके से लगातार 2 घंटे की या 3 घंटे की बारिश हुई थी, उससे त्राहिमाम मचा था और परेशानियों का सामना करना पड़ा था। गाजियाबाद में कल भी बारिश हुई और कल भी कई सड़कें ऐसी थी जो जलमग्न हो गई थी, जिसकी वजह से काफ़ी लंबा जाम देखने को मिला था, जाम काफ़ी लग गया था, जिसकी वजह से लोग परेशान हो रहे थे।
जी
तो वहीं अगर आज की बात की जाए तो आज भी बारिश के पूरे पूरे आसार हैं और बादल छाए हुए हैं।
बिल्कुल शक्ति, परेशानियां बढ़ी हुई हैं लोगों की और प्रशासन भी उनसे अपील कर रहा है कि अपना सुरक्षित रहें, घर से जब तक जरूरी ना हो बाहर नहीं निकले।
जी।
रायबरेली का रुख कर लेते हैं, पंकज हमारे साथ बने हुए हैं। पंकज, रायबरेली में किस तरह के हालात हैं, लोगों को कितनी दिक्कतें हो रही हैं और प्रशासन किस तरह के एहतियात बरतने के निर्देश दे रहा है, क्या इंतजाम है प्रशासन की ओर से?
कौशल जी, रायबरेली में ये पहली ऐसी बारिश है जिसमें कि लगातार 24 घंटे बारिश हुई, लेकिन बता दूं कि रुक रुक कर बारिश हुई, उसके बावजूद भी जलभराव की जो स्थितियां हैं कि मोहल्लों में पानी भर गया, लोग जो जिस रास्ते से गुजरते हैं उस रास्तों से गुजरना उनके लिए मुश्किल हो गया। मैं आपको एक तस्वीर दिखाना चाहता हूं जहां पर ये शहर का शहरी एरिया है, सोनिया नगर का एरिया है। आप देख सकते हैं कि एरिया जहां से लोग आते जाते हैं, इस पर इंटरलॉकिंग लगी हुई है। ये मोहल्ले का पूरा एरिया है जहां से लोग आते जाते हैं और आप देख सकते हैं कि दूर एक माता जी जा रही हैं जो पानी से होकर जा रही हैं। ये शहरी क्षेत्र है। पहली बारिश में जब रुक रुक कर बारिश हो रही थी, लेकिन उसके बावजूद भी जलभराव की जो स्थितियां हैं, आप देख सकते हैं कि नगरपालिका के उस पूरे दावों की कलई खोल कर रख दी जिसमें साफ सफाई के निर्देश दिए गए थे। जबकि मैं आपको बता दूं कि जिलाधिकारी वैभव श्रीवास्तव ने बरसात के पहले खुद जाकर नाले नालियों की सफाई करवाने का निर्देश दिया था, खुद जाकर निरीक्षण किया था और साफ मातहतों को निर्देश दिया था कि नाले नालियों की साफ सफाई ठीक ठाक से करा दी जाए।
जी
लेकिन नगर पालिका ने महज कागजी कार्रवाई की, इसके अलावा नगर पालिका ने कोई कार्रवाई नहीं की, ना ही साफ सफाई की व्यवस्था की, जिसकी वजह से मोहल्लेवासी इतना परेशान है कि बदबूदार गंदा पानी जब भर जाता है तो लोगों का मुश्किल हो जाता है निकलना।
वाकई पंकज, स्थिति का अंदाजा लगा पाना बहुत मुश्किल है कि जब पानी भर जाता है और रुका हुआ पानी और उस गंदगी और बदबूदार बीमारी भरे पानी के आसपास रहने से कितनी दिक्कतें लोगों को आ रही होंगी।
अभी भी आप देख सकते हैं, जबकि रात के बाद से बारिश नहीं हुई है, बादल छाए हुए हैं।
नगर निगम की लापरवाही है कि वक्त रहते ड्रेनेज सिस्टम को, सीवेज सिस्टम को ठीक नहीं रखा जाता, जिसके कारण इस तरह का जल जमाव होता है। आप दोनों का बहुत शुक्रिया ग्राउंड रियलिटी के लिए।